दोस्तों 24 अक्टूबर 2020 को हमने वीडियो बनाया था कि अमेरिकन राष्ट्रपति के इलेक्शन से पहले Gold, silver, डॉलर और बिटकॉइन की प्राइस क्या हो सकती है। हमने वो वीडियो के अंदर आपको क्लियरली बताया था कि आने वाले दिनों में डॉलर इंडेक्स का प्राइस ऊपर जाने वाला है और उसी समय गोल्ड और silver का प्राइस नीचे आने वाला है। हमने वो वीडियो के अंदर आपको दिखाया था कि डॉलर इंडेक्स ने उसके मंथली चार्ट पर 2014 की ट्रेंड लाइन से ब्रेकडाउन दिया है और हमें लगता है आने वाले दिनों में डॉलर इंडेक्स के अंदर एक उछाल आएगा जो ये ट्रेंड लाइन का रेजिस्टेंस लेने के बाद अपनी नीचे की जर्नी चालू करेगा। आप वीडियो के अंदर क्लियरली देख सकते हो कि डॉलर इंडेक्स के अंदर पिछले हफ्ते एक बड़ा उछाल आ चुका है, जिसके अंदर डॉलर इंडेक्स बयानवे पॉइंट चौहत्तर डॉलर से चौरानवे पॉइंट दस डॉलर तक ऊपर आ चुका है। यानी कि हमने जो आपको बताया था कि पिछले वीक डॉलर इंडेक्स के अंदर एक बड़ा उछाल आने वाला है, वो आप क्लियरली देख सकते हो। उसी तरह से हमने वीडियो में आपको बताया था कि गोल्ड के डेली चार्ट पर एक पीनट पैटर्न बना है और गोल्ड को जल्दी ही ये पैटर्न से ब्रेकआउट या फिर ब्रेकडाउन देना है। हमने आपको बताया था कि गोल्ड इसका ब्रेकडाउन देने के चांसेस बहुत ज़्यादा है, क्योंकि गोल्ड ने लाइन चार्ट पर पहले ही ब्रेकडाउन दे दिया है। आप वीडियो के अंदर अभी क्लियरली देख सकते हो, पिछले हफ्ते गोल्ड ने ये पैटर्न से ब्रेकडाउन दिया है। ये ब्रेकडाउन को आप लाइन चार्ट के ऊपर भी देख सकते हो। silver के बारे में हमने आपको बताया था कि silver के डेली चार्ट पर एक असेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न बना है और silver को ये पैटर्न से जल्दी ही ब्रेकआउट या फिर ब्रेकडाउन देना पड़ेगा। हमने आपको बताया था कि गोल्ड अगर उसके पैटर्न से ब्रेकडाउन देता है तो silver भी इसे फॉलो करेगा। आप वीडियो के अंदर क्लियरली देख सकते हो कि silver ने भी ये पैटर्न से ब्रेकडाउन दिया है। तो दोस्तों, अभी आपको पता चल गया होगा कि हम आपको जो जानकारी देते हैं वो कितनी महत्वपूर्ण और सटीक होती है। 3 नवंबर 2020 को US Presidential Election है, यानी कि अमेरिकन राष्ट्रपति का चुनाव है। तो हमें अगले हफ्ते पता चल सकता है कि अमेरिका का राष्ट्रपति कौन हो सकता है। लेकिन दोस्तों, अगर वहाँ पे अनसर्टेनिटी आई, यानी कि वहाँ पे चुनाव के अंदर पता नहीं चल सका कि अगला राष्ट्रपति कौन होगा, तो मार्केट में वॉलेटिलिटी बहुत बढ़ेगी। तो अगले हफ्ते अगर आप Gold silver के अंदर ट्रेडिंग कर रहे हो तो वो सावधानी से करो। जैसे कि आप वीडियो के अंदर क्लियरली देख सकते हो, डॉलर इंडेक्स ने उसके डेली चार्ट के ऊपर एक क्लियर ब्रेकआउट दिया है। तो आने वाले दिनों में हमें लगता है डॉलर इंडेक्स पचानवे से पचानवे पॉइंट पचास डॉलर तक ऊपर जा सकता है। पचानवे पॉइंट पचास उसके लिए रेजिस्टेंस का काम करेगा, जो कि 2014 की ट्रेंड लाइन का रेजिस्टेंस होगा। गोल्ड के डेली चार्ट पर आप क्लियरली देख सकते हो, 12 अगस्त 2020 के बाद से गोल्ड ने 1860 के लेवल को नहीं तोड़ा है।
गोल्ड ने डेली चार्ट के ऊपर इसे ब्रेक तो किया था, लेकिन इसके नीचे कभी बंद नहीं हुआ। हमेशा गोल्ड इसके ऊपर ही बंद हुआ। और आप देख सकते हो दो दिनों पहले ही गोल्ड ने 1860 डॉलर के ऊपर सपोर्ट लिया है। तो अगर आने वाले दिनों में गोल्ड 1860 के लेवल को तोड़ता है तो वो उसके 200 दिनों के सिंपल मूविंग एवरेज तक नीचे आ सकता है, जो आ रहा है 1770 डॉलर पे। उसी तरह से silver के डेली चार्ट पर आप देख सकते हो, silver ने कभी भी 22.7 डॉलर के लेवल को उसके डेली चार्ट पर नहीं तोड़ा। silver इसके नीचे तो ज़रूर गया, लेकिन हमेशा इसके ऊपर ही बंद हुआ। और दो दिनों पहले आप क्लियरली देख सकते हो कि silver ने 22.7 डॉलर के ऊपर ही सपोर्ट लिया है। तो अगर आने वाले दिनों में silver 22.60 का लेवल तोड़ता है तो silver भी उसके 200 दिनों के सिंपल मूविंग एवरेज तक नीचे आ सकता है, जो आ रहा है 19.88 पे। तो दोस्तों, हम आपको फिर से एक बार बताना चाहेंगे कि अगले हफ्ते US Presidential Election है, तो मार्केट में बहुत ज़्यादा वॉलेटिलिटी बनी रह सकती है, तो आप सावधानी से ट्रेड करो। एक हफ्ता अगर ट्रेडिंग नहीं किया तो कुछ नहीं जाने वाला है, अगले बहुत साल ट्रेडिंग आप कर सकते हो। चलो अब ये वीडियो से nifty और bank nifty के ऊपर आने वाले दिनों में हमारा व्यू क्या है जान लेते हैं। अगर ये वीडियो से आपको थोड़ा भी फ़ायदा होता है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, इससे हमें मोटिवेशन मिलता है। चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमें पता चले कि आप हमें फॉलो कर रहे हैं, और वीडियो को अपने दोस्तों और पहचान वालों के साथ ज़रूर शेयर करें ताकि ये जानकारी आपके साथ उनको भी पता चल सके। 17 अक्टूबर 2020 को दोस्तों हमने वीडियो बनाया था india vix के ऊपर। उसके अंदर हमने आपको बताया था कि 30 अप्रैल 2020 से india vix लोअर लो बना रहा है, उससे उल्टा एमएसीडी डेली चार्ट के ऊपर हायर लोज बना रहा है, यानी कि india vix के डेली चार्ट के ऊपर एक पॉजिटिव डाइवर्जेंस बना था। हमने आपको वीडियो के अंदर क्लियरली बताया था कि एमएसीडी indicator अभी पॉजिटिव हो रहा है, वो एक महत्वपूर्ण बात है। उस वीडियो के अंदर हमने आपको ये भी बताया था कि india vix ने उसके अगस्त 2020 के 15 के लो को तोड़ा नहीं है, यानी कि india vix ने लोअर लो बनाना भी अगस्त के बाद बंद कर दिया था। उसी तरह से india vix के डेली चार्ट के ऊपर एक राउंडिंग बॉटम पैटर्न बना था, जिसका ब्रेकआउट लेवल था 23.50 का। हमने आपको बताया था कि अगर india vix 23.50 का लेवल तोड़ता है तो india vix आने वाले दिनों में 34 तक ऊपर जाएगा। वीडियो के अंदर आप क्लियरली देख सकते हो कि india vix 23.50 के लेवल के ऊपर बंद हुआ है और एमएसीडी और सिग्नल लाइन दोनों पॉजिटिव हुए हैं।
दोस्तों, india vix के डेली चार्ट पर ये जो breakout आया है और जिसको indicator भी सपोर्ट कर रहा है, वो US Presidential Election से तीन दिन पहले ही आया है। तीन नवंबर 2020 को US Presidential Election है, यानी कि अगले हफ्ते तक हमें पता चल सकता है कि अमेरिका का राष्ट्रपति कौन हो सकता है। लेकिन दोस्तों, अगर वहाँ पे अनसर्टनटी बढ़ती है तो मार्केट में वॉलेटिलिटी भयंकर तरीके से बढ़ जाएगी। जी हाँ दोस्तों, हमने हमारे वीडियोस के अंदर कभी भी ऐसे शब्द का प्रयोग नहीं किया है, लेकिन ये बार ये हो सकता है, इसीलिए ये शब्द का इस्तेमाल हम कर रहे हैं। अगले हफ्ते जो US Presidential Election है, यानी कि अमेरिकन राष्ट्रपति चुनाव है, उस वजह से इंडियन ही नहीं तो पूरे दुनिया के मार्केट के अंदर वॉलेटिलिटी भयंकर तरीके से बढ़ सकती है। तो अगर आप नए ट्रेडर हो तो मार्केट से दूर ही रहो। अगर आपको वॉलेटिलिटी हैंडल करनी नहीं आती तो भी आपको मार्केट से दूर रहना पड़ेगा, क्योंकि दोस्तों मार्केट में वॉलेटिलिटी बहुत ज़्यादा बढ़ सकती है अगर US Presidential Election में कोई भी अनसर्टेनिटी आती है। अगले हफ्ते मार्केट के अंदर वॉलेटिलिटी भयंकर तरीके से बढ़ सकती है, इसका पहला संकेत आ चुका है। india vix ने उसके डेली चार्ट पर 23.50 के लेवल का breakout दिया है और उसके ऊपर जाके बंद हुआ है। ये breakout को एमएसीडी indicator भी सपोर्ट करता है, जहां पे एमएसीडी लाइन और सिग्नल लाइन दोनों पॉजिटिव हो चुके हैं। तो आप सावधानी से ही काम करो अगले हफ्ते। bank nifty के लिए चौबीस हज़ार का लेवल सबसे महत्वपूर्ण लेवल है। जैसे कि आप वीडियो के अंदर क्लियरली देख सकते हो, चौबीस हज़ार का लेवल bank nifty के लिए पहले रेजिस्टेंस का काम कर रहा था। यहाँ पर bank nifty ने पाँच बार रेजिस्टेंस लिया, उसके बाद bank nifty ने इसका breakout दिया। Breakout देने के बाद से bank nifty ने यहाँ पे पाँच बार सपोर्ट भी लिया है, यानी कि चौबीस हज़ार का लेवल bank nifty के लिए सबसे महत्वपूर्ण है, क्योंकि यहाँ पे bank nifty ने पाँच बार सपोर्ट लिया है और पाँच बार उसको रेजिस्टेंस फेस हुआ है। ये शुक्रवार को जब bank nifty बंद हुआ तो bank nifty तेईस हज़ार नौ सौ के पास बंद हुआ है, यानी कि bank nifty ने क्लोजिंग बेसिस पे चौबीस हज़ार का लेवल तोड़ा है। लेकिन ये लेवल bank nifty ने एक बड़ी कैंडल से या फिर बड़े मार्जिन से नहीं तोड़ा है। तो चांसेस है आने वाले वीक में bank nifty थोड़ा सा टाइम लेगा ये लेवल को तोड़ने के लिए, लेकिन आप सावधानी से ही काम करो, क्योंकि ये लेवल एक बार क्लोजिंग बेसिस पे अभी टूट चुका है। अगले हफ्ते के लिए bank nifty का सबसे महत्वपूर्ण रेजिस्टेंस चौबीस हज़ार सात सौ पचास से चौबीस हज़ार आठ सौ पचास के बीच में होगा। उसी तरह से bank nifty का पहला सपोर्ट आएगा बाईस हज़ार नौ सौ पे और दूसरा महत्वपूर्ण सपोर्ट होगा बाईस हज़ार छः सौ पे।
पिछले हफ्ते बुधवार को हमने कम्युनिटी टैब पर एक पोस्ट डाला था, जिसके अंदर हमने आपको बताया था कि nifty पिछले नौ दिनों से 15 अक्टूबर 2020 की कैंडल के बीच में ही काम कर रहा है। यानी कि 15 अक्टूबर 2020 को जो कैंडल बना था उसका हाई nifty ने नहीं तोड़ा है, उसी तरह से उसका लो भी नहीं तोड़ा है। हमें लगता है कि nifty आने वाले दिनों में ये कैंडल का लो तोड़ेगा और 11,300 तक नीचे आएगा। आप वीडियो के अंदर क्लियरली देख सकते हो nifty ने ये लेवल को दो बार तोड़ने की कोशिश की, लेकिन अभी nifty ये लेवल के पास में ही बंद हुआ है, यानी कि अभी ब्रेकडाउन सक्सेसफुल नहीं हुआ है। आने वाले दिनों में हमें लगता है 11,760 से 780 का एरिया nifty के लिए रेजिस्टेंस का काम करेगा। अगर nifty इसे तोड़ता है और इसके ऊपर बंद होता है तो 11,930 का एरिया nifty के लिए सबसे बड़े रेजिस्टेंस का काम करेगा। आने वाले दिनों के लिए nifty का पहला सपोर्ट होगा 11,500 पर। अगर nifty इसे तोड़ता है तो हमें लगता है nifty 11,300 तक नीचे आएगा। तो दोस्तों, ये वीडियो का सारांश ये है कि अगले हफ्ते 3 नवंबर 2020 को US Presidential Election है, यानी कि अमेरिकन राष्ट्रपति चुनाव है। तो आप gold, silver, dollar, nifty, bank nifty किसी में भी ट्रेड कर रहे हो तो बहुत ही सावधानी से ट्रेड करो, क्योंकि अगले हफ्ते वॉलेटिलिटी भयंकर तरीके से बढ़ सकती है। ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट द्वारा ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को अपने दोस्तों और पहचान वालों के साथ शेयर करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you.